Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपका अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट आज हम बात करेंगे एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा आपके A level exam के लिए। ठीक है, तो आज A level की क्लास नंबर सेकंड होगी DBMS की, जो कि हमारी चल रही थी। मॉड्यूल नंबर होगा A seven R five class number two, जो कि एक बहुत अच्छी क्लास है आपकी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो पहली क्लास हुई थी उसका लिंक यहाँ पे अवेलेबल है A level की, और ये काफ़ी लोगों ने पसंद की है, कमेंट मेरे पास पॉजिटिव मिले हैं और पीडीएफ नोट भी काफ़ी बच्चों ने परचेस की है। तो जिनको भी पीडीएफ नोट और फुल क्लास चाहिए, जो कि पेड क्लासेस होंगी, जहाँ पे आपको डेमो क्लासेस प्रोवाइड की जाएंगी, इसके बाद ये वीडियोस आपकी जो है प्राइवेट हो जाएंगी। तो जिनको फुल कोर्स परचेस करना है उसके लिए आपको कुछ पेमेंट करनी होगी, क्योंकि हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं प्रोवाइड करा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबी क्लासेस हैं और इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं, बड़े चैप्टर्स होते हैं और ये एडवांस कोर्सेज हैं। ठीक है, तो इस कारण से इसके आपको कुछ फीस जो है पे करनी पड़ेगी। आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं, आपको किसी भी इंस्टीट्यूट और कोई बुक परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं क्लास नंबर सेकेंड, और इसकी हमने एक प्लेलिस्ट यहाँ पे बना दी, लगभग सभी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी यहाँ पे। ठीक है, ए फाइव की क्लासेस ये चल रही हैं और DBMS की ये चल रही हैं, और आगे अगर हम बढ़ेंगे तो और आपको प्लेलिस्ट में यहाँ पे मिलती चली जाएंगी। ठीक है, तो आप यहाँ पे जाके सारी प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। ए सिक्स, ए एट भी अवेलेबल है। तो आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक की, जो कि आपके DBMS में एक बहुत बड़ा रोल प्रदान करता है। तो लास्ट टॉपिक में हमने देखा था DBMS क्या होता है और इसे आपका सिस्टम आपका क्या होता है, DBMS system क्या होता है। और आज हम बात करेंगे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक की आपका फाइल जो है, सॉरी फाइल वर्सेस DBMS के बारे में हम बात करेंगे। यानी कि DBMS जब नहीं था, यानी कि नाइनटीन सेवेंटीज़ की बात करें, नाइनटीन सिक्सटी, नाइनटीन एटीन की बात करें, तो उस समय हमारे पास DBMS नहीं था। उस समय हमारे पास सिर्फ क्या होता था, FILE SYSTEM होता था। ठीक है, तो पहले वो क्यों होता था और अब DBMS क्यों है, DBMS ने उसकी जगह क्यों ले ली है, उसका इतना एडवांटेज और डिसएडवांटेज यहाँ पे DBMS का क्या है कि अब हम FILE SYSTEM का यूज़ कम करते जा रहे हैं। अभी भी हम यूज़ करते हैं लेकिन कम करते हैं। तो बहुत ही जनरल भाषा में हम आपको दोनों को एक्सप्लेन करेंगे, जो कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा चैप्टर नंबर वन का। ठीक है, तो कंटिन्यू बने रहे इस वीडियो में, आपको एकदम डिटेल में समझ में आएगा विद रियल एग्जाम्पल के साथ। ठीक है, तो इसके लिए हम सिलेबस पे चलते हैं और यह हमारा टॉपिक चल रहा था, अभी ये टॉपिक खत्म नहीं हुआ है, फर्स्ट टॉपिक ही चल रहा है। ठीक है, और पीडीएफ में भी हम आपको ले चलेंगे और यहाँ से भी आपको कुछ चीज़ें इसमें से समझाएंगे। तो इसमें अगर आप जाकर देखेंगे तो यहाँ पे देखिए व्हाट इज़ डेटाबेस आपको मिल जाएगा, उसका एग्जांपल मिल जाएगा, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम मिल जाएंगे और इसमें आपको करेक्टरिस्टिक्स ऑफ DBMS, एडवांटेज और डिसएडवांटेज सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, तो जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अभी हम जो टॉपिक यहाँ पे कवर करने जा रहे हैं वो है फाइल वर्सेस DBMS. तो देखिए अगर हम पहले की बात करें तो हमारे जितने भी कंप्यूटर सिस्टम होते थे वो सब फाइल बेस्ड ऑपरेटिंग, यानी कि अपना जो ओएस होता है, आपका जो कंप्यूटर सिस्टम होता है वो आपका फाइल बेस्ड डेटाबेस को सेव करता है। ठीक है, किस प्रकार से, क्योंकि ये जो होता है वो क्लाइंट बेस्ड होता है, क्लाइंट बेस्ड यानी कि यूज़र बेस्ड आप कह सकते हैं या क्लाइंट कह सकते हैं। तो यूज़र ने जो डेटा अपने ड्राइव में, यानी कि सी ड्राइव है, डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, अपने कंप्यूटर में जो भी ड्राइव सेव बनाई होती हैं उन्हीं के अंदर वो अपना सिर्फ डेटा को सेव कर सकता है और उनको ओपन करके यूज़र ही खाली देख सकता है। जैसे कि आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप है, आपने उसमें किसी भी ड्राइव में डेटा को स्टोर करके रखा है, सी डी ई बी जिसने भी, तो आप उसको जाके अपने कंप्यूटर को लॉगिन करके और उसमें डेटा को देख सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो कौन कर सकता है? सिर्फ यूज़र कर सकता है, एक पर्सन या फिर आपके घर में कोई स्टूडेंट हो, आपके भाई बहन हो, वो उसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर कोई आपका पड़ोसी है या फिर किसी और सिटी में बैठा हुआ जो बंदा है वो उसको यूज़ नहीं कर पाएगा। तो उसकी जगह जो किसने ले ली है, DBMS ने। इसको अगर हम DBMS system को, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को अगर हम किसी सर्वर से कनेक्ट कर देते हैं तो वर्ल्ड वाइड आप किसी भी शहर में या किसी भी कंट्री में आप बैठे हों तो आप उसको एक्सेस कर पाएंगे, जो कि आप फाइल सिस्टम के साथ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक मेजर डिफरेंट होता है आपका फाइल सिस्टम और DBMS में। तो अभी हम देखते हैं और क्या चीज़ें इसमें हो सकती हैं और आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं फाइल और DBMS। ठीक है, बहुत अच्छा टॉपिक है, इसको आप आराम से समझें, अभी आपको हम अच्छे से समझाएंगे। ठीक है, तो हम लोग जो भी फाइल सिस्टम यूज़ करते हैं अपने कंप्यूटर में, उसमें हमारे देखिए फैट थर्टी टू, थर्टी टू इस प्रकार की फाइल आपको मिलती हैं, N T, N T F S file आपको सिस्टम मिलती हैं। तो ये आपके विंडोज़ की ड्राइव्स हैं जिसके अंदर हम डेटा अलग अलग फॉर्मेट में, के बी में, एम बी में, एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर के अंदर, सब फोल्डर में या रेसिकी के फॉर्म में इसको हम सेव करते जाते हैं। यानी कि इसके अंदर फिर इसके अंदर फिर अंदर ही अंदर हमारी फाइल फाइल बनती जाती है। और डेटाबेस के अंदर आप कुछ भी चीज़ें रख सकते हैं, वो आपकी इमेज हो सकती है, फोटो हो सकती है, ऑडियो वीडियो, कोई पीडीएफ फाइल हो सकती है, कोई टेक्स्ट फाइल हो सकती है, कोई भी फाइल हो सकती है। तो इस प्रकार से आपका ये फाइल सिस्टम काम करता है। लेकिन इस फाइल सिस्टम को ओनली पर्सनल के लिए यूज़ किया जाता है, जो कि एक यूज़र ही है उसको यूज़ कर सकता है। अब मान लीजिए यहाँ पे आईआरसीटीसी का यानी कि रेलवे सिस्टम का कोई डेटाबेस है, तो क्या आप उसको अपने कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं?
बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये DBMS बेस्ड है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम से बना हुआ है और ये लाइव सर्वर पे चलता है, जिसको कि आप अपनी एप्लीकेशन के माध्यम से जब ओपन करते हैं लॉगिन करके अपने मोबाइल से, अपने यूज़र आईडी पासवर्ड से, तो आपको डेटाबेस यहाँ पे पूरा ऑनलाइन सर्वर से मिलता है और जितना आप डेटा आपको जरूरत होती है आप उतना ही जाके दे सकते हैं। यानी कि अगर आपको पीएनआर देखना है तो आप पीएनआर नंबर डालेंगे तो आपके सामने सिर्फ पीएनआर का डेटा आएगा। आपको ट्रैवल की डिस्टेंस देखना है यानी कि सीट अवेलेबल देखनी है तो आप कोई दो लोकेशन डाल देंगे, यानी कि लखनऊ से लेकर दिल्ली तक की, तो वहाँ से आपको सिर्फ उतना ही डेटा आपको वो शो करेगा। तो ये काम किसमें होता है? DBMS में होता है। इस कारण से अब जो भी जनरेशन आ रही है लेटेस्ट में वो सारा DBMS और एसक्यूएल बेस्ड सर्वर पे काम कर रही है। और DBMS जो होता है आपका क्लाइंट बेस्ड सर्वर मॉडल होता है, जो कि इसका मतलब होता है, क्लाइंट बेस का मतलब होता है कि आपका जो डेटा है वो वर्ल्ड वाइड देखा जा सके। जैसा कि FILE SYSTEM में होता है वो डेटा सिर्फ यूजर ही उसको एक्सेस कर सकता है, अदर बंदा उसको यूज नहीं कर सकता है। उसी कारण से DBMS जो है वो एक क्लाइंट सर्वर मॉडल होता है। एक सर्वर यहाँ पे लगा दिया गया जिसमें आपका सारा डेटा स्टोर है। वो डेट हर एक DBMS और एक क्लाइंट सर्वर का अलग अलग डेटा होगा, यानी कि IRCTC का अलग होगा, किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी का अलग होगा। तो जब भी हमको उस पर देखना होगा तो हम जाके उनकी साइट या वेबसाइट पे या उनके एप्लीकेशन पे वो डेटा को एक्सेस कर लेंगे, वो सभी लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो ये एक मेजर इसमें डिफरेंट होता है। तो आगे देखते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अब आपको DBMS का जो कॉन्सेप्ट है वो किस प्रकार से काम करता है अब उसके बारे में बताते हैं। FILE SYSTEM मैंने आपको समझा दिया। अब देखिए DBMS system को समझने के लिए सिंपल सा आपको एग्जांपल बताते हैं। मान लीजिए एक ही सर्वर हमने लगा दिया, ठीक है, यहाँ पे एक DBMS, मान लीजिए ये IRCT का एक सर्वर लगा हुआ है, ठीक है। अब इसको हमको देखना है, मान लीजिए एक बंदा बैठा हुआ है अमेरिका में, एक बंदा बैठा हुआ है ची चाइना में, एक एक बंदा बैठा हुआ है रसिया में और एक बंदा बैठा हुआ है इंडिया में। तो अगर हमको IRCTC की कोई भी टिकट देखनी है तो क्या हम इंडिया के बाहर बैठ के भी देख सकते हैं? बिल्कुल देख सकते हैं, क्योंकि ये जो हमारा DBMS का डेटाबेस यहाँ पे लगाया गया है आई IRCT के माध्यम से, तो इसको हम वर्ल्ड वाइड कहीं से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। हम देख सकते हैं कि हमको मुंबई से लेकर दिल्ली तक अगर जाना है तो कौन सी टाइम पे कौन सी ट्रेन अवेलेबल होगी, ठीक है। जिसको कहते हैं client server based database model, जो कि आपका FILE SYSTEM से एक्सेस नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वर्क करता है। इसमें आप और पॉइंट जोड़ सकते हैं, जितने चाहे उतने यूजर इसको यूज कर सकते हैं। तो अब इसमें कुछ पॉइंट हम आपको बताएंगे, चार से चार से पांच पॉइंट, जो कि पहला पॉइंट होगा इसमें, उसको हम बोलेंगे सर्चिंग। यानी कि अगर हमको कोई चीज़ सर्चिंग करनी है तो हम किस प्रकार से करेंगे DBMS में और किस प्रकार से वो हेल्प आपको देगी। तो पहला पॉइंट आप डाल लें सर्चिंग। और ये जो सर्चिंग अगर हम FILE SYSTEM के साथ करते हैं तो हमको क्या वहाँ पे दिक्कत आती है। मान लीजिए हमारा कोई डेटा है वो पाँच के बी का है, मान लीजिए हमको पाँच के बी का कोई डेटाबेस कोई फाइल है उसको सर्च करनी है, तो अगर हम एक क्लाइंट आपका FILE SYSTEM के साथ अगर जाएंगे तो वहाँ पे क्या दिक्कत होगी। मान लीजिए आपकी कोई एक फोल्डर है उसमें दस जी बी का डेटा स्टोर है, तो और उसी में आपकी पाँच के बी की आपकी फाइल भी रखी, तो जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके पास पूरा दस जी बी का डेटा आपके सामने डिस्प्ले में आ जाएगा। तो उससे बेनिफिट क्या होगा, आपको बेनिफिट तो कुछ नहीं होगा, आपका जो डेटा है वो दस जी बी का पूरा पूरा एक्सेस कर लेगा। तो एक तो यहाँ पे आपका नुकसान होगा, आपके पास ज़्यादा डेटा आएगा, ज़्यादा फाइलें आएंगी, फिर आपको उसमें सर्च करनी पड़ेगी। लेकिन जब हम DBMS का यूज़ करते हैं, यहाँ पे DBMS का जब कॉन्सेप्ट को यहाँ पे लाते हैं, तो DBMS क्या करता है, मान लीजिए ये सर्वर लगा हुआ है, हमको कोई पर्टिकुलर डेटाबेस में से कोई पर्टिकुलर फाइल को ही सर्च करना था, मान लीजिए वो पाँच के बी की थी, तो हमने वो उनके ऐप पे या उनकी साइट पे गए और वो चीज़ वहाँ पे हमने टाइप कर दी, तो आपके पास सिर्फ उतना ही डेटा आएगा, सिर्फ फाइव के बी का आएगा पूरा पूरा। जैसे मान लीजिए सर्वर ये सौ जी बी का लगा हुआ है, तो ये सौ जी बी का सर्वर आपके डिस्प्ले पे नहीं आएगा, आपके सामने सिर्फ उतना ही डेटाबेस आपके सामने वो शो करेगा DBMS जितना कि आपको ज़रूरत थी, यानी कि जितनी आपको सर्चिंग की ज़रूरत थी सिर्फ उतनी ही चीज़ सर्च करेगा। ये चीज़ें आपकी FILE SYSTEM में नहीं होती थी, जिस कारण से DBMS को लागू किया गया। तो इस वीडियो को लाइक से जरूर, जरूर कर दें और इसकी फुल पेड क्लास परचेज कर लें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की और अच्छी क्लासेस रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ आपको मिलती रहें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।